हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल tipsntricks में। तो फ्रेंड्स, वादे के मुताबिक जो है मैं PVP का जो है एक सॉलिड वीडियो आपके सामने लेकर आई हूँ और जिसमें जो है आपको श्योरिटी देती हूँ कि यदि आप इस तरीके से काम करने वाले हैं तो 95 टू 99% जो है आप PVP WIN करते चले जाएंगे, वो भी बहुत अच्छे पॉइंट से। तो इसके लिए सबसे पहले मैं आपको PVP के कुछ मैचेस दिखाना चाहूँगी और उनको आप बहुत ध्यान से देखिएगा, क्योंकि उन्हीं मैचेस से आप सब चीज़ें समझ पाएंगे कि आ, क्यों मैं आपको कह रही हूँ। और उसके बाद जो है मैं इस चीज़ को डिस्कस करती हूँ आपके साथ। तो पहले देखते हैं मैचेस और ऑब्ज़र्व कीजिए आप लोग भी।
तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप कि आ, क्रिट डैमेज जो है इसमें ज़ीरो परसेंट है सामने वाली टीम का, है ना। कॉम्बो रेट जो है देख लीजिए, और चार्ज अटैक जो है, और साथ में जो आ, हमारा एचपी वैल्यू है वो। मैच को आ, ध्यान से जो है ऑब्ज़र्व कीजिएगा कि जब क्रिट डैमेज की बात आती है तो आ, हर चीज़ को लेके मिथ है कि क्रिट डैमेज होगा तो फ़र्क होगा, चार्ज अटैक होगा तो फ़र्क होगा। तो मैं हर चीज़ को इसमें डिस्क्राइब कर रही हूँ। तो आप ध्यान दीजिए कि क्रिट डैमेज मैंने ज़ीरो परसेंट कर रखा है, तो आप देखिए बहुत बड़ा जो हिट जाता है, है ना, कभी बारह हज़ार, तेरह हज़ार, पंद्रह हज़ार, वो इनके उसमें आपको देखने को नहीं मिलेगा। Because जो है उसका जो इफ़ेक्ट, वो जो चीज़ होती है वो क्रिट डैमेज जो हम लेते हैं एक्स्ट्रा उस पर होता है।
तो फ्रेंड्स, इस वाले मैच में आप ध्यान दीजिएगा कि इन्होंने जो है फैमिली कॉम्बैट जो विंग्स होते हैं वो ले रखे हैं, जिसमें 0.229 जो है इनको फैमिली कॉम्बैट डैमेज बोनस मिल रहा है, है ना। और साथ में आप कॉम्बो रेट, चार्ज अटैक, है ना, जो इसमें देखिए चार्ज अटैक बोनस जो है इनका ज़ीरो परसेंट है, हमारा सिक्सटी परसेंट है, ठीक है। क्रिट डैमेज इनका ज़्यादा है और क्रिट रेट भी ज़्यादा है उनका, और बाकी जो हमारा एचपी वैल्यू है वो हमारा ज़्यादा है एसपीडी के साथ में और इवेड के साथ में। हालांकि इवेड जो है वो मुझे मीनिंगलेस ही लग रहा है, because जो है इतने कम परसेंटेज में मिस होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। तो अभी इवेड को आप बिल्कुल साइड में रख सकते हैं। आप मैच पे ध्यान दीजिएगा और कैसे हिट जा रहे हैं उन पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। ओके, इससे आपको पता चलेगा कि कौन से इफ़ेक्ट लेने पर और आ, कब क्या हो रहा है, है ना। अब आपने देखा कि इनका चार्ज अटैक था वो भी ज़ीरो था और कॉम्बैट जो विंग्स ले रखे हैं, तो ये चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी, कॉम्बैट विंग से फ़र्क तो पड़ता है बट ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। या तो आपका उसका परसेंटेज बहुत हाई हो तो आ, क्योंकि हमारे ये जो एफ के विंग्स हैं वो PVP में काम नहीं आते हैं, ठीक है।
ये देखिए क्रिट डैमेज का फ़र्क था वो। तो आपने देखा कि एचपी वैल्यू बड़े होने के कारण हमने कॉम्बैट विंग और क्रिट डैमेज को भी मात दे दी। तो इसमें आप देख सकते हो कि जो है आ, उनका जो है पावर हैंड वो भी ज़्यादा है हमसे, है ना। क्रिट डैमेज भी ज़्यादा है, कॉम्बो रेट भी ज़्यादा है, चार्ज अटैक थोड़ा कम है, फैमिली कॉम्बैट डैमेज बोनस भी इनके पास में है, है ना। बहुत सारी चीज़ें हैं, बट देखिए एचपी वैल्यू जो है इनकी कम है, बहुत कम है। और इसीलिए जो है मैंने आँख बंद करके इनको ले लिया। 23 पॉइंट्स मिल रहे हैं। हालांकि उसके पहले जब तक मेरा जो एचपी वैल्यू बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं था, मुझे बहुत डर लगता था और मैं प्लस सिक्स या प्लस ट्वेल्व वाले को ही लेती थी, क्योंकि फाइव विन करने के लिए वही ज़रूरी होता था। बट अब जो है मैं खुलकर जो है 23, 24 और 19, 20 इनको आराम से अटेंड कर पा रही हूँ। तो ये जो है बहुत बेनिफिशियल रहा है मेरे लिए और इसलिए मैं आज आपको ये डिटेल नॉलेज दे रही हूँ ताकि आपके सारे मिथ दूर हो जाएं कि ये होने से ये होता है, वो होने से ये होता है। तो मैं आपको हर चीज़ बताना चाह रही हूँ। आप देखिए कि मैंने जीत लिया। अब इस मैच में आप ध्यान दीजिएगा कि क्रिट डैमेज भी जो है आ, हमारा जस्ट डबल है, क्रिट रेट भी जो है बहुत ज़्यादा है हमसे, टेन परसेंट करीब, ठीक है। कॉम्बो रेट जो है आ, वो थोड़ा सा ही कम है हमसे और चार्ज अटैक जो है वो बहुत ज़्यादा है हम, हम हमारे कंपैरिजन में। और ये जो है एचपी वैल्यू तो जो है डेफिनेटली मेरी ही ज़्यादा है, बट ये चार्ज अटैक और क्रिट डैमेज इनका मिला जुला असर क्या होगा वो चीज़ मैं बता रही हूँ, इसलिए बहुत ध्यान से देखिएगा और ध्यान से समझिएगा एक्चुअली कि होता क्या है और कैसे फ़र्क पड़ रहा है। आप उनका हिट देखिएगा कि उनका हिट जो है कितना जा रहा है। पहले टेन थाउजेंड का जा चुका है एक बार, है ना। और जो कह रहे हैं चार्ज अटैक का फ़र्क नहीं पड़ता, वो देखिएगा इसमें कि चार्ज अटैक और क्रिट डैमेज जो है क्या फ़र्क डालते हैं, ओके। और हमारे पास जो रिंग होती है, रिंग का इफ़ेक्ट भी जो है इसमें आप बीच में देखने को मिलता है आपको, ठीक है। आप देखिए कितना बड़ा हिट जा रहा है उनका। तो ये सब चीज़ें जो है मायने रखती हैं। और देखिएगा लास्ट टाइम में अक्सर हमारे साथ ऐसा होता है कि एक बड़ा हिट ले जाता है।
इसमें मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आप इसका देखिए फर्स्ट वाला जो पावर हैंड है वो हमसे ज़्यादा नहीं है, बहुत ज़्यादा, बट प्लस थर्टी सिक्स पॉइंट मिल सकते हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसे लिया जाए। तो अब आप देखिए कि क्या सोचकर जो है आ, मैंने इसे छोड़ा, ठीक है। तो देखिए आप इसमें आ, कि जो हिट है वो ज़्यादा कुछ बड़ा नहीं है हमसे, है ना। और क्रिट डैमेज में जो है फ़र्क है, कॉम्बो रेट जो है आ,
कॉम्बो रेट भी हमारे आसपास ही है, ठीक है। और क्रिट डैमेज में ज़रूर फोर्टी का फ़र्क है। और फैमिली कॉम्बैट विंग्स भी नहीं है उनके पास। चार्ज अटैक जो है वो हमसे ज़्यादा है, फोर्टी का फ़र्क डैमेज और उसमें है, है ना। और आप देख रहे हो कि ये जो है एचपी वैल्यू हमसे ज़्यादा है और हमारे लगभग करीब ही है, इसलिए जो मैंने इसको नहीं लिया। और यही मैं आपको समझाना चाहती हूँ कि यदि हमारा ये सब वैल्यूज़ जो हैं वो अच्छे खासे हों, मतलब हमारे डैमेज और चार्ज अटैक इन सब के साथ में हमारा एचपी वैल्यू अच्छा खासा हो, तो हमें कोई नहीं हरा सकता। इसलिए जो है उनके उसमें आपको प्लस थर्टी सिक्स पॉइंट्स देखने को मिल रहे थे। तो सीधा सा मतलब ये है कि आपके पास आर हो या एस आर हो, ठीक है, यदि आपका आर जो है मजबूत है, आपने सही तरीके से रिकास्ट लिया हुआ है, क्रिट डैमेज चार्ज अटैक इन सबको बैलेंस कर रखा है, क्रिट रेट इन सबको, और आपका एचपी वैल्यू है जो बहुत बड़ा हुआ है, तो डेफिनेटली जो है आपको कोई नहीं हरा सकता। अभी जो मेरा एचपी वैल्यू दिख रहा है उससे बहुत ज़्यादा अभी जो है आगे मैं बढ़ाने वाली हूँ। आप देख सकते हो कि जो है इस तरीके से आ, पाँच राउंड जो है विन करने के बाद जो है आ, टायर रिवॉर्ड भी जो है मैंने ले लिए। तो अब आते हैं फ्रेंड्स कंक्लूजन पर। आ, तो आपको ये बता दूं, और ये चीज़ आप समझ गए होंगे, इतने सारे एग्जाम्पल्स मैंने आपको दिए हैं कि अटैक हमारा जो है वो स्ट्रॉन्ग हो और उसके साथ में जो है हम हमारी जो रक्षा प्रणाली है, that means हमारे आर्मर और हमारा जो हेल्म है उसको यदि हम पावरफुल कर लेते हैं तो डेफिनेटली जो है हमको PVP में कोई नहीं हरा पाएगा, ठीक है। अब भले ही आप जो है आर वेपन से लड़ रहे हो, आर वेपन आपका फोर्टी लेवल का होना चाहिए, वो होगा तो दी बेस्ट होगा, ठीक है। और कोई ज़रूरी नहीं है कि आप एस आर वेपन ही लें, बट आपका आर्मर जो है बहुत स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि अभी मैंने seventy two thousand four hundred four का जो है एच पी ले रखा है और बहुत जल्दी जो है मैं इसको और बढ़ा लूँगी। और इसको बढ़ाने के तरीके में मैं एक चीज़ और आपको समझाना चाहूँगी। देखिए अभी हेल्म जो है वो नहीं बढ़ पाया क्योंकि अभी मैं आर्मर को बढ़ा रही हूँ। तो हेल्म जो है अभी लेवल इलेवन का है और मैं आपको बता देती हूँ इसका जो पावर है वो देखिए थर्टी नाइन परसेंट का जो दे रहा है ये आ, ये भी एस आर ले रखा है, बट अभी टाइम लगेगा इसको करने में, है ना। बट थर्टी नाइन परसेंट ये दे रहा है। उसके साथ में मैं आपको बता दूँ, जैसे ये वाला जो है आ, हमारा नेकलेस है, उसमें आप देख सकते हो मैंने एचपी बोनस ले रखा है सिक्स पॉइंट एट ज़ीरो परसेंट का, ठीक है, एचपी बोनस ले रखा है। और एक जगह मैंने एचपी बोनस ले रखा है, दिखाती हूँ आपको। आ, ये मेरे जो एफ के विंग्स हैं इसमें भी मैंने एचपी बोनस ले रखा है फाइव पॉइंट एट ज़ीरो परसेंट का, ठीक है। आ, तो ये जो एचपी बोनस है ये हमारे हेल्म के साथ में और ऐड हो जाता है और उसके साथ में मिलके हमको ये आ, बता रहा है, है ना। तो सबसे पहले मैं आपको बोलूँगी कि आर्मर को स्ट्रॉन्ग कीजिए, हेल्म को स्ट्रॉन्ग करने के बजाय, क्योंकि हेल्म क्या करता है, हेल्म सपोर्ट का काम करता है। आप एचपी बोनस लेकर बैठे हुए हैं और आपका आर्मर जो है वो स्ट्रॉन्ग ही नहीं है, आपका आर्मर दस हज़ार, ग्यारह हज़ार, बीस हज़ार है और आप एचपी बोनस बहुत ज़्यादा लेके बैठे हैं तो भी जो है उसका फ़ायदा नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि वो परसेंटेज वाइज बढ़ा रहा है। तो आपका आर्मर जितना स्ट्रॉन्ग होगा, अब यदि सेवेंटी टू थाउजेंड का मैं परसेंटेज वाइज बढ़ाती हूँ तो उसका मुझे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, है ना, आ, ना कि यदि बीस हज़ार का मैं एचपी बोनस इतना ही लेती हूँ तो मुझे उसका फ़ायदा मिलेगा। तो होप आप ये चीज़ समझ रहे होगे। जितना ज़्यादा होगा आ, हमारा जो मेन चीज़ है आ, वो मेन वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी उसका परसेंटेज जो हम बढ़ाएंगे वो उतना ही ज़्यादा होगा। इसलिए आर्मर को स्ट्रॉन्ग कीजिए सबसे पहले, उसके बाद जो है आपको आ, किसी ना किसी उसमें आप एचपी बोनस भी ले सकते हैं और आपके हेल्म को आप जो है मजबूत बना सकते हैं और ज़्यादा, तो आप वो ज़रूर बनाइए, है ना। बट सबसे पहला काम आपका होना चाहिए आर्मर को स्ट्रॉन्ग करने का। आर्मर जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर लेंगे उतना ज़्यादा इफेक्टिव होगा। साथ में आपको चार्ज अटैक भी लेना है, क्रिट डैमेज भी लेना है, क्रिट रेट को भी वैल्यू देना है। तो ये चीज़ मैं अब आपको बता चुकी हूँ, तो आप इन सब चीज़ों का मिथ मत रखिए कि ये लेने से कुछ नहीं होता, वो लेने से कुछ नहीं होता। ये सब चीज़ें जो है इफेक्ट कर रही हैं PVP के अंदर, ये क्लियर मैं आपको कर चुकी हूँ। इवेट के बारे में भी मैं क्लियर कर चुकी हूँ, आप देख सकते हो कि मैंने 1.5% का इवेट ले रखा है, सिर्फ आपको बताने के लिए ले रखा है और वो उसके साथ में ही आ गया था, इसलिए मैं उसको हटा नहीं रही हूँ क्योंकि बाकी सब उसमें अच्छा है। तो इवेट का फ़ायदा हमको इसलिए ज़्यादा नहीं मिल सकता क्योंकि 1.5% है, उसके चांसेस ही इतने कम हैं, है ना, कि अब मान लीजिए 20-25 बार में जो है एक आध बार ऐसा होता है कि सामने वाले का चांस मिस होता है, तो उसका हमको कितना फ़ायदा मिलेगा, आप ही खुद सोचिए। तो इवेट जो है 1.5% या 1% लेने का कोई भी फ़ायदा नहीं है, ये मेरा मानना है। ओके, तो ये बातें आप अच्छे से समझ गए होंगे और जो चीज़ें आपको लेना है वो ज़रूर लीजिए। हाँ, क्रिट रेट के बारे में और फिर से मैं क्लियर कर दूँ, पहले भी मैं अपने वीडियो में क्लियर कर चुकी हूँ और ये फिर से बता रही हूँ मैं आपको, वो वीडियो आप देख सकते हैं, उसमें मैंने डिटेल नॉलेज दी है कि ये रिकास्ट में आप जो जो चीज़ें लेते हैं वो उसका क्या फ़र्क पड़ रहा है, क्या हो रहा है। क्रिट रेट जो है वो परसेंटेज ही नहीं बढ़ा रहा है क्रिट डैमेज का। क्रिट रेट, रेट का मतलब ये है, हम यदि साइंस स्टूडेंट हैं और सबने टेंथ तक तो सभी ने साइंस पढ़ी हुई है, तो आप जानते हैं कि रेट मतलब that means वो उसका नंबर ऑफ टाइम्स बढ़ा रहा है, है ना। कि अब मान लीजिए आपका क्रिट डैमेज जो है आपने 160% ले रखा है, अब वो एक बार आता है, यदि PVP पूरे खेलने में यदि एक बार मिलता है और आपने बारह तेरह हज़ार या जितने का भी हिट दे दिया, क्रिट रेट यदि आपका बढ़ा हुआ है, मान लीजिए आपका 20% से अबव आपका क्रिट रेट है, तो PVP के दौरान ही जो है आपके कम से कम दो बार जो है क्रिट डैमेज जाएंगे, ठीक है। इसको कहते हैं crit rate, number of times. Combo rate भी जो है वो इस चीज़ को करता है कि आपने देखा होगा कि कई जब PVP में आप खेल रहे हैं तो सामने वाला हमको दो दो बार हिट कर करके ही मार देता है, तो उसका कारण क्या है? क्योंकि उसका कॉम्बो रेट जो है वो बहुत अच्छा है। कॉम्बो रेट का मतलब है कि कॉम्बो तो देगा ही देगा, वो नंबर ऑफ टाइम्स कितनी बार कॉम्बो दे रहा है, that is called combo rate. Okay, तो ये चीज़ें होप आप मेरी बातें समझ गए होंगे और आपको किस तरीके से काम करना है आप PVP में, वो चीज़ आप बिल्कुल जो है पॉजिटिवली अब आप हैंडल करेंगे। तो वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया है, माफ़ी चाहती हूँ, बट हर चीज़ जो है इसके बारे में समझाना ज़रूरी था। तो ऑल ओवर जो था ये PVP का जो है मेरा रिव्यू था। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye all, take care, keep singing, keep playing crazy monster with me.